तीन राज्यों में भारी बंपर मिली है भाश्पा को इस वक्त मोधी मैजिक हर जगत चलना है सित कालिन सत्राज से सुरू हो गया है कल जीतने के बाद मोधी जी बीजेपी कार्याले आया और बताये कि हम लोग किस हिसाब से चुनाओ लड़े और कहीं ने के कॉंग्रेस पार्टी को भी टार्गेट किया गया उसी पर सारे राज्यों की अब राजनीती तेज हो गई कहा ये जा रहा है कि 2024 में फिर से ये बोला जा रहा है ये चुनाओ ये तो सेमी फाइनल था हिमाचल की भी राजनीती तेज है हिमाचल में पूर जो हमारे मुखमंत्री रहे जैराम ठाकुर ने भी आरोप लगाया है कि जो 36 गड़ के मुखमंत्री है उन्होंने घोटाला किया है कहां गया वहां का पैसा तो इसी पर हम लोग आज चर्चा कर रहे है अब हिमाचल के भी राजनीती तेज है कि वहां पे क्या कुछ होगा क्या वहां पे चेहरे बदले जाएंगे हलाकि एक साल पूरा करने जा रही है कॉंग्रेस पार्टी लेकिन जैराम ठाकुर का कहना है कि एक साल में उन्होंने किया क्या साल पूरा होने जा रहा है कॉंग्रेस का में जो सरकार थी मंतरी थे विदायक थे उससा ग्राउंड पर थे जो आपदा से पीडित लोग थे उनकी मदद करने में जूटे हुए थे तो Congress का कहना है कि हमने जो वादे किये थे उनको हम पूरा करेंगे थोड़ा लेट हो गया आपदा के चलते लेकिन हमने शुरू कर दिया ओपियस की गरांटी हमने देनी शुरू कर दी है महिलाओं को पैसे देने शुरू कर दी है हलांकि जो BJP है वो हमेशा कह रही है कि आपने शुरुआत हुई थी और वहीं दफन हो गई और जराम ठाकूर ने ये भी कहा है कि कॉंग्रेस सरकार की हिमाचल में आप कोई गरंटी बची नहीं है यानि वो एक संकेत दे रहे हैं क्योंकि बहुत लंबे टाइम से बीजेबी की तरफ से कहा जाता है कि कॉंग्रेस के बहुत सारे लोग उनके टच में हैं तो ऑप्रेशन लोटस के लिए बीजेबी बहुत फेमस है जैराम ठाकूर ने भी कहा कि हर तरके घोटाले सराब घोटाले हो गए कोईला घोटाला हो गए ये उन्होंने 36 सरकार पर आरोप लगाये हैं दिके महादेव एप का मामला बहुत ज्य बहुत सारे लोग को इसमें शामिल थे तो घोटाले और ये सब क्योंकि एडी और लगातार वहां पर चापे मारी कर रहे थी और देखे बाकी रिजल्ट्स क्या हैं वह मैटर करता है हो सकता है कि जनता ने भाप लिया हो कि जो हमें चाहिए था वो बुपेश बगिल सरकार नहीं दे पाई लेकिन हम हिमाचल की बात करते हैं तो हिमाचल में एक साल का जश्ण जो है वो कॉंग्रेस सरकार मनाने जा रही है उसके अपने बाते हैं अपने दावे हैं कि हमने ये किया लेकिन पांच साल अभी हैं रोजगार देने की जहां तक बात थी हर साल एक एक ला आईगी या नहीं यह अपने आप में बड़ा सवाल है और मुझे लगता है कि कर्ज जिस तरह से सरकार जिस स्पीड में लेड़े क्योंकि गवर्मेंट की मजबूरी है तो हर साल हर महीने एक हजार क्रोड रुपय कर्ज लेना पड़ रहा है तो पांच साल में वो आपने सुनाओगा बीजेपी प्रदेश अदेख्शन हो तो पूरी डिटेल्स निकाल चुके हैं कि अगर इस स्पीड से अगर सुखो सरकार कर्ज लेती है तो साथ हजार क्रोड से जादा का कर्ज ज कि प्रदेश में आमदनी कैसे बढ़ाई जाए उस पे काम नहीं हुआ आये के स्त्रोत क्या है आपको पैसा कहां से आएगा राजस्व कैसे सरकार का बढ़ेगा तो उसके लिए सुखो सरकार ने दावा किया है कि हमारा फोकस जो है राजस्व बढ़ाने पर है तो यह तमाम कि मुझे ने लगता कि दिल्ली से कोई जाएगा और क्योंकि अभी तो मंथन शुरू होगा च्छे तारीक को इंडी गटवंदन की बैठक है हार पर मंथन होगा मोदी को कैसे रोकना है बीजेपी को कैसे रोकना है इस पर तमाम बातों पर विचार होगा गटवंदन जो वि बदल हो सकती है क्या देखे कैबिनेट विस्तार की बात तो लगातार पिछले साथ आठ महीने से चल रही है लेकिन वजह क्या है सब को पता है क्योंकि अगर तीन पद खाली हैं और कम से कम छे से साथ लोग चाहते हैं कि हमें मंत्री बनाया जाए तो लोग सभा चुनाप से कि पहले मुझे ने लगता कॉंग्रेस रिस्क लेगी हलांकि सियम संकेत देरे हैं कि हम मंत्री मंदर विस्तार करने वाले हैं अगर करेगी बी तो हो सकता है कि एक या दो पत भरे जाएं तीन नहीं भरे जाएंगी क्योंकि इससे फिर Angrains को दिक्कत हो सकती है लोग सोभा च क्लिया था कि कॉंग्रेस में किस तरह की गुटवाजी सामने आये थी वह आज भी है आज भी उस पे परत है एक लेयर आ गई है कि हां सामने नहीं दिखते हैं लेकिन हां अंदर खाने हैं तो इसलिए सुखु जो हैं वो मजे हुए राजनीतिक गया हैं काफी टाइम से वहां सक्रिय हैं तो बहुत कर कदम रख रहे हैं और अब हो सकता है कि एक या दो लोगों को मंत्री बनाएं तीन को नहीं बनाएंगे क्यों कि अगर तीनों को बना दिया जाएगा तो फिर जो लोग नाराज है उनको पता चल जाएगा कि पांच साल हमारा कुछ नहीं होने वाला हो सकता है कि भाज़पाउन पर डोरे डाले तो यह सारी तमाम चीजे हैं बाकि 11 तारिक से पहले क्या होने वाला है वो पता चल देए पंजाब के मुखमंत्रियों से काफी मिल जूल रहे हैं तो सर क्या आने वाले दिनों में कुछ ऐसा हो सकता है कि कुछ शीट दी जाए के जिवाल सरकार वहां पर भी नहीं ये देखिए हिमाचल में मुझे लगता कि अभी आमादीम पार्टी उतनी स्ट्रॉंग है क्योंकि शुरुआती दौर में आमादीम पार्टी का जादू थोड़ा दिखाता हिमाचल में लेकिन अब नहीं है खासकर पहाड़ी राज्या उत्राखन में आपने देख ल वहाल आमादिन पार्टी के लिए वो स्थितिन नहीं है तो जैराम ठाकूर लगातार बोलना है कि 10 गरंटी अपनी बताई हो और सरकार का कहना है कि हम 10 गरंटी आपको दे चुके हैं फिलाल अभी 10 काम भी ने गिना पारहे हैं जैराम ठाकूर का ये कहना है कि ये कैसा जस्न का माहौल है जहां पे आप 10 काम बेने ही बता पा रहे हैं की आपने वो 10 काम क्या किया लेकिन प्रदेश के सुखों जो मुखह मंतरी है वो बोल ला है कि हम 10 कारेंटियों पे काम कर चुके हैं जो हमने बोला था वो किया है और एक साल पूरा करने जा रहे हैं और उसके बाद जो भी काम होगा हीमाचल के लिए अच्छे काम होगे वो नहीं क्या क्या काम किber reject आपको पता हिए राजनीती होते रहती है तो फिर हम बात करेंगे हिमाचल की तो हिमाचल में एक साल की कारिकाल सुख सरकार की हो गई है अब उस पर जस्ट मनने जा रहा है और देखिये किस प्रकार से उसको मनाया जाएगा और आगे की अब्जेट्स हम आपको देते रहेंग झाल झाल